स्वागत है दोस्तों हमारे चैनल पे और शुरू करेंगे आज की हमारी इस नई वीडियो को निफ्टी फिफ्टी के साथ में। तो निफ्टी फिफ्टी का दोस्तों देखें तो आज काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल रहा और काफ़ी ज़्यादा गिरावट भी हमें एक बार को निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिली। अगर लो की बात करें तो सत्रह चार सौ का इसने जो है लो एक हमें लगाता हुआ जो है देखने को मिला है। उसके अलावा क्लोजिंग की बात करें तो चवालीस पॉइंट की क्लोजिंग के साथ, यानी कि पॉइंट टू फाइव परसेंट की क्लोजिंग इसने जो है निफ्टी फिफ्टी ने आज के दिन हमें दी है। यानी कि ग्रीन में जो है निफ्टी फिफ्टी बंद होता हुआ, क्लोज होता हुआ हमें नज़र आया है। जो कि जो है दोस्तों अगर देखा जाए तो पिछले दो तीन सेशन ऐसे रहे हैं मार्केट के, काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइलिटी के बीच में मार्केट हमें रेड में क्लोज होता हुआ दिखा है। आज जो है हमें ग्रीन में क्लोज होते हुए दिखा है, जो कि ये अच्छा हम जो है मान सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं बजाज फिनसर्व का जो क्यू थ्री की जो अर्निंग अपडेट है उसके बारे में, और क्या उसका शेयर प्राइस चल रहा है, ख़रीदना चाहिए नहीं ख़रीदना चाहिए, या फिर जो निवेशक हैं उन वो होल्ड रख सकते हैं या फिर एग्जिट करके निकल जाना चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं उसी चीज़ पे और डिस्कस करते हैं। तो ये है बजाज फिनसर्व का चार्ट और ये 2022 के स्टार्टिंग से मेरे पास डेटा अवेलेबल है। शेयर की बात करें दोस्तों तो शेयर अट्ठारह सौ रुपये के आसपास जो है ट्रेड कर रहा था 2022 की शुरुआत में, और गिरावट के साथ जो है ग्यारह सौ रुपये के आसपास का कंपनी का लो लगने के बाद वापस से तेज़ी हमें देखने को मिली और वापस से अट्ठारह सौ रुपये का जो लेवल था वो हमें टच करता हुआ दोस्तों ये जो है नज़र आया है। ठीक है, यहाँ पे आपको जो है दोस्तों रेसिस्टेंट बनता हुआ दिख रहा होगा। इसी रेसिस्टेंट को दोस्तों ये क्रॉस नहीं कर पाया, वापस से एक छोटा सा डब्लू बनते हुए शेयर का जो पैटर्न है, जो चार्ट पैटर्न है, हमें जो है नीचे की तरफ जाते हुए देखने को मिला। और फिलहाल अगर देखें तो तेरह सौ तैंतालीस रुपये का करंट लेवल चल रहा है, जो कि बारह सौ यानी कि तेरह सौ रुपये का लो लगाने के बाद जो है ऊपर की तरफ चढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो शेयर की बात करें तो शेयर दोस्तों कमाल का है और कंपनी भी काफ़ी कमाल की है। कंपनी के बिजनेस मैनेजमेंट की बात करें काफ़ी शानदार है और कोर कंपनी हम इसको कह सकते हैं। अट्ठारह सौ रुपये के टारगेट के हिसाब से इसको बाई किया जा सकता है। काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट इसमें बीस तीस परसेंट का डिस्काउंट मेरे ख्याल से अवेलेबल होना चाहिए। शॉर्ट टर्म के जो भी निवेशक हैं वो तेरह सौ रुपये के स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे बाई कर सकते हैं। सभी चीज़ें सामान्य अगर रहती हैं, ठीक है, ज़्यादा कोई अप डाउन देखने को नहीं मिलता है। कंपनी के आ, कुछ इंटरनल मैटर्स सब कुछ ठीक ठाक रहते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से शेयर को जिस तरह की अर्निंग रही है शेयर को ऊपर जाना चाहिए। और बाकी जो लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं वो तो उनको तो ज़रूरी इस शेयर को दोस्तों इस लेवल पे बाई करना चाहिए। और जो पहले से इस शेयर को होल्ड करके रखे हुए हैं, अगर उनका एवरेज प्राइस ज़्यादा है तो यहाँ पे कुछ क्वांटिटी जो है दोस्तों अपनी ऐड की जा सकती है और जो है क्वांटिटी बढ़ाई जा सकती है और जो है अपना लॉन्ग टर्म के लिए उसका अपना पेशेंस के साथ इसमें वेट आराम के साथ किया जा सकता है। तो क्या कुछ दोस्तों अर्निंग्स रही हैं इस शेयर की, उसको हम डिस्कस कर लेते हैं।
दोस्तों आपको देखने को मिलेगा Bajaj Finserv consolidated दिसंबर 2022 net sales at two one seven five five point one five crore, up twenty three point seven percent by on by, यानी कि जो सेल्स है, जो रेवेन्यू है, इनका बढ़ता हुआ नज़र आया है, बढ़ के इक्कीस हज़ार सात सौ पचपन करोड़ के आसपास पहुंचता हुआ दोस्तों हमें नज़र आ रहा है। तीस जनवरी यानी कि आज ही के दिन जो है दोस्तों ये रिजल्ट जो है इनका डिस्क्लोज हुआ है। उसके अलावा दोस्तों Net Profit की अगर हम बात करें तो Net Profit सत्रह सौ बयासी करोड़ का हमें जो है दोस्तों देखने को मिल रहा है दिसंबर 2022 के इस क्वार्टर में, और इकतालीस परसेंट की दो जो है दोस्तों ये बढ़ोतरी हुई है पिछले साल के इसी क्वार्टर के अगर कंपैरिजन में बात करें तो 1255 करोड़ था दिसंबर 2021 में, जो कि दिसंबर 2022 में सत्रह सौ बयासी करोड़ हमें जो है देखने को मिल रहा है। 40 परसेंट का दोस्तों ये अप है, काफ़ी बड़ा अप, यानी कि जो जैसा एस्टीमेट में जैसा इसका एस्टीमेट लगाया गया था ब्रोकर रिसर्च के बाद, उसी तरह का रिजल्ट जो है दोस्तों हमें देखने को मिल रहा है। उसके अलावा दोस्तों E B I T D A को अगर देखें तो सात हज़ार आठ सौ इकतीस करोड़ हमें देखने को मिल रहा है दिसंबर 2022 के क्वार्टर में, चौंतीस परसेंट का इसमें भी अब हमें देखने को मिलता है, जो कि दिसंबर 2021 में पाँच हज़ार आठ सौ छत्तीस हमें देखने को मिल रहा था। एक छोटी सी चीज़ जो है दोस्तों हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है कि इसका जो अर्निंग पर शेयर है वो यहाँ पे डिक्रीज हुआ है। अर्निंग पर शेयर यानी कि आपने देखा होगा शेयर का प्राइस काफ़ी ज़्यादा नीचे, काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पर भी शेयर ट्रेड कर रहा है। तो अर्निंग पर शेयर दोस्तों सेवेंटी एट पॉइंट नाइन ज़ीरो से इलेवन पॉइंट टू ज़ीरो यानी कि काफ़ी बड़ा फॉल जो है हमें अर्निंग पर शेयर में देखने को मिल रहा है। कुल मिला के दोस्तों कहानी ऐसी है, शेयर अभी के समय में काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है। अगर हम इस चार्ट में भी देख लें तो अट्ठारह सौ रुपये के आसपास का इसने हाई अपना एक लगाया हुआ है और लो की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये का लो एक अपना कंपनी ने लगाया हुआ है। फिलहाल जो है दोस्तों शेयर यहाँ पे आप देख सकते हैं तेरह सौ तैंतालीस रुपये के प्राइस पे अभी ट्रेड कर रहा है। काफ़ी ज़्यादा गिरावट शेयर में हमें, यानी कि काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट शेयर में अवेलेबल है। तो उसी हिसाब से अर्निंग पर शेयर दोस्तों काफ़ी कम अभी हमें हमें जो है ग्यारह पॉइंट टू की देखने को मिल रही है, जो कि दिसंबर 2021 में अठहत्तर पॉइंट के आसपास हमें देखने को मिल रही थी। तो वही कहानी है दोस्तों, शेयर काफ़ी ज़्यादा नीचे के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर को ज़रूर इस शेयर में बाई करना चाहिए। क्वार्टरली रिजल्ट दोस्तों जो भी इनके नंबर्स रहे हैं, जो भी अर्निंग्स रही है एज़ पर द एस्टिमेट, काफ़ी ज़्यादा जो है एक तरह से मतलब शानदार इन्होंने जो है अपना रिजल्ट जनरेट करके दिया है, जो कि मार्केट की जिस तरह की एक्सपेक्टेशन थी उसको जो है पूरा करके यहाँ पे Bajaj Finserv के क्वार्टरली रिजल्ट ने दिया है। तो जो भी दोस्तों इंटरेस्टेड हैं इस शेयर को बाई करने में, इस शेयर को बाई कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर को होल्ड करके रखा जा सकता है।